हम राम को एक मिसाल के तौर पर चुनेंगे क्योंकि भारत में उनकी बहुत प्रतिष्ठा है उनका जन्म एक राजा की तरह हुआ था और उनका राज तिलक होना था लेकन कुछ विचितर हालातों की वजए से उन्हें जंगल में जाकर रहना पड़ा अपनी नई दुलहन के साथ उन्होंने एक युवास्त्री से शादी की जो एक राजकुमारी थी और महलों में ही पली बड़ी थी लेकिन अब वो इस युवास्त्री के साथ जंगल में जाकर रहते हैं आजकल किसी बेकार फिल्म में इसे ऐसे दिखाया जाएगा कि वो जंगल में मजे से रह रही हैं नहीं, आप जंगल में रहकर देखिए आप खुद को चाहे जितना भी खुबसूरत मानती हैं आप एक महिना जंगल में जाकर रही है उसके बाद हम आपको पहचान भी नहीं पाएंगे तो ये राजकुमारी जंगल में रहने को मजबूर थी और सौभाग्य से राम के छोटे भाई उनके साथ आए ये जानते हुए कि जंगल में वो किस तरह की मुश्किलों का सामना कर सकते हैं वो अपने खुद के परिवार को छोड़ कर अपने भाईया भावी की सेवा करने चल दिये मैं दस दिन पहले ही आंदर प्रदेश में यात्रा कर रहा था मैं एक छोटे शहर में था एक 14 साल की स्कूल की लड़की खड़ी होकर पूछती है सद्गुरू ऐसा कैसे हो सकता है कि सीता का अपहरण करके उन्हें श्रीलंका ले जाये गया और राम अयोध्या से श्रीलंका तक पैदल चले गए ये कैसे हो सकता है क्या ये सच है फिर मैंने उससे पूछा देखो तुम अभी थोड़ी छोटी हो एक दिन अपने लिए तुम एक आदमी ढून लोगी जब तुम एक आदमी खोचती हो तो क्या तुम ऐसा आदमी पाना चाहोगी जो अगर तुम कहीं खोज आती हो तो वो तुमें खोजने निकलेगा या वो सोचे कि ये प्रैक्टिकल नहीं है और पडोस में दूसरी लड़की ढून ले तुम क्या पसंद करोगी 14 साल की लड़की भी जानती है फिर वो वहां गए कुछ तमिल लोगों को एकठा किया एक सेना तयार की हाँ हाँ वो एक तमिल सेना थी फिर उन्होंने युद्ध किया श्री लंका गए पूरे शहर को जला डाला और बड़ी मुश्किल से अपनी पत्नी को वापस ला पाए इस दौरान उन्होंने कई प्रीय लोगों को खोया लिकिन वो अपनी पत्नी को वापस ले आए लिकिन राजनैतिक दबाव इतना ज्यादा हो गया कि उन्हें अपनी पत्नी को अगनी परीक्षा से गुजारना पड़ा फिर उन्होंने उन्हें अपनी रानी बनाया और देश पर राज्य करने लगे फिर से कुछ राजनेतिक हालात हुए सीता गर्ब वती थी उस समय उन्हें सीता को वापस जंगल में भेजना पड़ा सोनो ग्रैम भी नहीं था तो उन्हें पता नहीं था कि लड़का है या लड़की है या फिर जुडवा बच्चे हैं या क्या है सीता जंगल चली जाती है और दो जुडवा लड़कों को जंद देती है ये जाने बिना कि ये उन्ही के बेटे हैं राम उनसे युद्ध करते हैं वो उन्हें मार सकते थे, ये जाने बिना कि वो उनके ही बच्चे हैं अगर आप किसी तरह संयोक से या अंजाने में अपने ही बच्चों को मार डालते हैं आपके जीवन में इससे बुरी ट्राजडी नहीं हो सकती, ये सबसे भायंकर चीज होती है वो लगभग ऐसा ही कर बैठे थे, लगभग उन्हें मारने ही वाले थे पर सौभाग इसे युद्ध में बच्चों की जान बच गई और फिर सीता ने जंगल में ही प्राण त्याग दिये राम का चेहरा दोबारा देखे बिना क्या आप इसे एक सफल जीवन कहेंगे? क्या आप इसे एक सफल जीवन कहेंगे? नहीं लेकिन हम उनकी पूजा करते हैं इसलिए नहीं क्योंकि उन्हें हर चीज में काम्याबी मिली अगर इन में से कोई एक घटना भी आपके जीवन में हो जाए तो ज्यादतर लोग तूट जाएंगे और सारी जिंदगी कड़वाहट में बताएंगे लेकिन चाहे कुछ भी हुआ, उनमें कभी कड़वाहट नहीं आई वो कभी गुस्सा नहीं हुए, उन्होंने कभी नफरत नहीं की उन्होंने सारे जरूरी काम किये, उन्होंने युद्ध लड़े, लेकिन कभी गुस्सा नहीं हुए, कभी नफरत नहीं की, कभी अपने जीवन में कड़वाहट नहीं आने दि हालां कि जीवन उनके उपर एक के बाद एक मुसीबतें उच्छालता रहा लेकिन वो उनसे उपर रहे और हम उसी की पूजा करते हैं क्योंकि असल में आपके जीवन में असल में यही माइने रखता है दुनिया आपकी और क्या उच्छा लेगी ये सौ प्रतिशत आपका चुनाव नहीं होता बस कुछ हट तक हम इसे काबू कर सकते हैं आप पर बीमारी उच्छाल सकती है मौत उच्छाल सकती है गोलियां बरसा सकती है आप पर शर्मिंद की उच्छाल सकती है हर तरह की चीजें उच्छाल सकती है लेकिन आप इससे क्या बनाते हैं ये सौ प्रतिशत आपका है अब अगर आप इसे एक चीज का जिम्मा ले लेते हैं कि इससे फर्क नहीं पड़ता कि दुनिया आप पर क्या उच्छालती है उसे आप अपनी खुशाली में बदल देंगे तब आप जहां भी जाते हैं जिस तरह के हालात में जीते हैं चाहे आप स्वर्क जाते हैं या नर्क कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि आप जानते हैं कि आप उसे खुशाली में बदल देंगे यही वो गुण है जिसकी हम पूजा करते हैं यही गुण पूजने योग है क्योंकि ये हम में से हर किसी के लिए सच है अगर दुनिया बुराई फैंकती है तो आप बुरे बन जाएंगे अगर दुनिया कड़वाहट फैंकती है तो आप कड़वे बन जाएंगे दुनिया गुस्सा फैंकती है तो आप गुस्सा हो जाएंगे ज्यादतर इनसान इसी तरह से जीते हैं चूंकि वो इन बातों से उपर होकर जिये, हमने कहा वो भगवान की तरह हैं। लेकिन उनके जीवन में जो हुआ, उनके जीवन की बहुते घटनाओं को अगर आप देखें, तो वो एक बड़ी सी ट्रैजडी है। 32 साल की उम्र में आपको सूली पर चड़ा दिया गया, आपकी भयानक मौत होई, क्या आप इसे एक सफल जीवन कहेंगे? नहीं, लेकिन हम उनके आगे सिर जुकाते हैं, क्योंकि शायद हम नहीं जानते हैं, लेकिन लोगों ने हमेशा यकीन किया है, कि जब उनने सूली पर च चड़ाये गए, क्योंकि सूली पर चड़ना कोई सफल जीवन नहीं है, है न? लेकिन अगर आपने उनने सूली पर चड़ाया, तो भी उन्होंने अपना गुन नहीं खोया, इसी वज़े से हम उनके आगे सर जुकाते हैं, तो हमारे लिए बस यही माइने रखता है, चाहे उनका स्तित्व था या नहीं, वो आपके लिए एक प्रेणा का स्त्रोथ हैं, उनके बारे में कही गई हर चीज, चाहे सच हो या नहो, ये भी आपकी समस्या नहीं है, आप कोई इतिहासकार नहीं है, ठीक है? आपको बस कोई हस्ती चाहिए, ताकि आप खुद को बहतर की ओर ले जाएं, बस इतना ही, क्या फर्क पड़ता है? क्रिश्न थे या नहीं, जीजस थे या नहीं, इससे आपको क्या फर्क पड़ता है? आज से 2000 साल पहले, एक इंसान था या नहीं था, या ये बस एक कालपनिक कहानी है, इससे क्या फर्क पड़ता है? ये वो गुण ह जो माईने रखता है, है ना? हम इन गुणों को महान गुण मानते हैं किसी तरह उनका अनुकरन करना चाहते हैं जिस भी हद तक हो सके हम उसी पर ध्यान दे रहें किसी तरह उसा है